ट्रेन में सफर करना पसंद है तो ये ख़बर आपके लिए हैं अब ट्रेन में सफर करने के दौरान खाना आउडर करना पहले के मुकाबले और भी आसान होने वाला है भारती ये रेल के कैजिन सर्विस और टूरिजम एप आयार सेटीसी ने यात्रियों को और ज्यादा सहुलित दे हैं अब यात्रिय अपने सीट पे ही खाना मुलबा सकते हैं बस आपको खाना और करना है और गर्मा गरम खाना आपके सीट पे दिलिवर हो जाएगा हाला कि यह सुवीधा आयार सीटीसी के फूर डिलिवरी सर्वेस जूप ने जियो हैप्टिक के साथ हाथ मिलाया है इससे यात्रियों को वार्टसप पर चेक बॉक्स में ही सर्विस की सुवीधा में जाएगी IRCTC की Food Delivery Service चूपने याद्रियों को सीट पे खाना ओर्डर करने की सुवीधा के लिए GeoHaptic के साथ स्कराथ दिया है इससे WhatsApp के पर सर्विस का इस्तमाल करना और भी आसान हो जाएगा WhatsApp के जरिये याद्रियों को खाना ओर्डर करने के लिए सिर्फ PNR नंबर के ही जरूरत पड़ेगी याद्री PNR नंबर के जरिये आसानी से खाना ओर्डर कर सकते हैं खास बात या है कि आपको खाना ओर्डर करने के लिए किसे दूसरी आप के जरूरत नहीं पड़ेगी चैट बॉक्स के ही जरीए नहीं जाएगी ट्रेन में ही आपरी UPI या पर Net Pranking के जरीए पेमें भी करताएंगे आएए जानते हैं जो WhatsApp सर्वीस को हम कैसे यूज कर सकते हैं सबसे पहले 704-206-2070 इस नंबर को अपने स्मार्ट पॉन में सेव करें नंबर सेव करने के लिए WhatsApp खुले जिस नाम से ये नंबर सेव किया है उसके चेट बॉक्स ओपन करें और हाय लिक कर भीजें हाय लिक कर सेंट करते ही आपके सामने कई सारे ओप्शन खुलेंगे अब और फूब ओप्शन पे ट्लिक करें इसके बाद खुली विंडो में अपना PNR नंबर भर दे PNR नंबर फाइल करने के बाद आपसे पूचा जाएगा कि क्या ये जानकारी सही है या नहीं येस पे क्विक करोगे तो आपसे पूचा जाएगा कि आप की से स्टेशन पर फिर डिलिवर करना चाहते हैं स्टेशन का नाम चुने फिर और करने के लिए विव आइटेम में से नंपसंद खाना चुने पेमेंट के लिए दो आप्शन आएगे एक तो आप कैस और दूसरा ओनलाइन पेमेंट कर सकते हैं इसके बाद आपसे नाम पूछा जाएगा और मोबाइल नंबर के लिए एक अनफरमेशन लिया जाएगा यहाँ आपको एयस करने है और इसके बाद आपको खाना ओर्डर हो जाएगा आसा करती है पूरी इंफरमेशन आपको समझ में आ गई होगी दोस्तों आपको या जानकारी अच्छी लगी हो तो इसे फ्रेंड्स के साथ जरूर से यार करें और अगर कोई प्राब्लम आ रही है तो कमिन करके पूछ सकते हैं दोस्तों ऐसी इंपॉर्टेंट वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और मेल आइकन को भी प्रेस कर दें